Hello students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे vector algebra case study based question. Read the following passage and answer the question from 1 to 5. Ginni purchased the air plant holder which is the shape of a tetrahedron. Let A, B, C, D are the coordinates of the air plant holder where A is 111, B is 213 and C is 322 and D is 334. ठीक है, तो ये डायग्राम आपको दिया हुआ है जहाँ पर आपको A, B, C और D का कोऑर्डिनेट आपको दिया हुआ है। ठीक है, आपसे पूछा है find the position vector of AB vector, right. So A B vector का आपको निकालना है position vector of AB vector, right. So A ये है और B ये है। A point का कोऑर्डिनेट ये है, B point का कोऑर्डिनेट ये है। तो B वाले में से A वाले को माइनस करके हम लिखेंगे। जैसे यहाँ हम क्या लिखेंगे, 2 minus 1 I cap plus 1 minus 1 j cap plus 3 minus 1, ये वाला 3 और ये वाला 1, राइट। ये आ गया k cap. So A B vector आपका क्या आ गया, I cap plus 2 k cap, क्योंकि ये तो 0 हो जाएगा 1 minus 1, right. So answer आपका क्या आ गया, I cap plus 2 k cap, option C is correct. Next question, find the position vector of A and C. तो A point का कोऑर्डिनेट आप लिख लो और B C point का कोऑर्डिनेट हम यहाँ पहले लिख लेते हैं। ठीक है, A point का कोऑर्डिनेट आपको दे रखा था 1 1 1 और C point का कोऑर्डिनेट है 3 2 2, राइट।
सो आपसे पूछा है ए सी vector, यानी कि सी में से आप ए वाले को माइनस करोगे तो 3 minus 1 I cap plus 2 minus 1 j cap plus 2 minus 1 k cap. So A C vector आपका क्या हो गया, 2 I cap plus j cap plus k cap, ये आपका आंसर होगा। Next question 3, find the position vector of AD vector. A point का कोऑर्डिनेट 1 1 1, D point का कोऑर्डिनेट आपको दे रखा है 3 3 4, right, 3 3 4। So AD vector आपका क्या हो जाएगा, 3 minus 1, this 3 minus this 1, ठीक है। यहाँ भी पोजीशन vector ही पूछा है, I cap plus 3 minus 1 j cap plus 4 minus 1 k cap, ये हो गया 2 I cap plus 2 j cap plus 3 k cap. Option D is correct. Next आपसे पूछा है एरिया ऑफ ट्राइंगल ABC, तो ABC का एरिया आपको निकालना है, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका, half of vector AB vector cross AC vector, है ना। ये क्या होती है आपकी एडजेसेंट साइड्स होती है ट्राइंगल की, ठीक है। और AB vector और AC vector अभी हम निकाल चुके हैं ऊपर, ठीक है। क्रॉस प्रोडक्ट है इसलिए हम ये इस तरीके से लिखेंगे। और हमारा जो AB vector था वो हमारा आया था I cap plus 2 k cap, right, यानी कि 1 0 2 आ जाएगा यहाँ पर। और हमारा AC vector जो था वो हमारा था 2 i cap plus j cap plus k cap, तो यहाँ आ जाएगा 2 1 1, यानी कि यहाँ आप क्या लिखोगे 2 1 1। ठीक है, अब ये डिटर्मिनेंट है, इसकी वैल्यू हम सॉल्व करेंगे। सिंपल जो तरीका है हमारा उससे हम इसको सॉल्व कर लेंगे, राइट। सो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, half of I cap 0 minus 2, right, minus j cap 1 minus 4। ठीक है, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, plus k cap 1 minus 0, right, ये आ जाएगा। ठीक है ना। अब इसका मॉडुलस भी आपको करना है, ये जो आएगा ना इसका मॉडुलस भी आपको करना है, क्योंकि यहाँ मॉडुलस ऑफ ये है ना, क्योंकि एरिया नेगेटिव नहीं होता है। ठीक है, सो यहाँ पर आपके पास आ गया half of modulus of minus 2 i cap plus 3 j cap plus k cap. ठीक है, यहाँ से देखो minus 2 i cap plus 3 k cap और प्लस के कैप। ठीक, अब इसका मॉडुलस आप करोगे तो क्या आ जाएगा, -2 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर प्लस 1 का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा 4 9 और 1, तो हाफ ऑफ ये हो गया आपका under root of 14, right, square units, ये आपका आंसर। ठीक है, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है।